हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे गाइस आप अपने यहाँ से स्किन को बहुत ही अच्छी तरीके से स्मूथ कर सकते हैं। एंड गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो भी आपके फेस में पिंपल वगैरह है कैसे उसे आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। सो गाइस, आप सब वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। एंड गाइस, उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके एंड गाइस बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा। सो गाइस, सबसे पहले आपको जिस भी पिक्चर को जो है स्मूथ करना है फेस, जस्ट उसे आपको जो है ऑटोडेस्क स्केचबुक में शेयर कर लेनी है। सो गाइस, ये रहा हमारा जो है ओरिजिनल पिक्चर, जस्ट मैं इसे जो है ऑटोडेस्क स्केचबुक में शेयर कर लेता हूँ। सो गाइस, ये रहा ऑटोडेस्क स्केचबुक। अगर आपके पास ऑटोडेस्क स्केचबुक एप्लीकेशन नहीं है तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप डायरेक्ट प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को जो है आप सब डाउनलोड कर सकते हैं। एंड गाइज, पिक्चर को ओपन करने के बाद गाइज आपको यहाँ से ऊपर में बहुत सारा आपको टूल मिल जाता है। सो गाइज, जस्ट आपको स्टार्टिंग से आपको थर्ड वाले जो टूल पे आपको क्लिक करनी है। एंड गाइज, यहाँ पे आपको बहुत सारा आपको ब्रशेज मिल जाते हैं। सो सबसे पहले गाइज आपको यहाँ से स्क्रॉल करने के बाद नीचे जाना है। एंड नीचे जाने के बाद गाइज आपको यहाँ से स्मच ब्रश आपको सिलेक्ट करनी है। सो ये रहा guys smudge brushes. So simply आपको यहाँ से सेकेंड वाले ब्रश को आपको सिलेक्ट करनी है। गाइज साइड में आपको यहाँ से सेटिंग का बटन दिखेगा, जस्ट आपको सेटिंग को ओपन करनी है। एंड गाइज आपको यहाँ से फ्लो को वन परसेंट रखनी है। सो हम यहाँ से इसे वन परसेंट रख लेते हैं। एंड गाइज नीचे जो आपका स्ट्रेंथ है इसे आप सब फोर परसेंट रखिएगा, चार परसेंट। सो मैं इसे कुछ इतना रख लेता हूँ। एंड गाइज साइज़ आप सब यहाँ से अपने हिसाब से रख सकते हैं। फिलहाल मैं कुछ इतना रख एंड जस्ट आपको यहाँ से नीचे से आपको यहाँ से कैंसिल वाले बटन पे आपको क्लिक करनी है। एंड जस्ट गाइज आपको यहाँ से अपने पिक्चर को यहाँ से जूम करके एंड जस्ट गाइज आपको इसे फेस पे अप्लाई करनी है। सो आप सब यहाँ से अपने ज़रूरत के हिसाब से आप सब यहाँ से साइज़ को आप इंक्रीज़ कर लीजिएगा। फिलहाल गाइज मैं कुछ इतना इंक्रीज़ कर लेता हूँ। एंड जस्ट गाइज आपको इसे फेस पे जो है कुछ इस टाइप से अप्लाई करनी है। एंड गाइज अभी देख सकते हैं मैं यहाँ से जस्ट फेस पे यहाँ से अप्लाई कर रहा हूँ। एंड हमारा यहाँ से फेस बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ से स्मूथ हो रहा है। एंड चलिए गाइज मैं यहाँ से कुछ इस तरीके से स्मूथ कर लेता हूँ। एंड गाइज आपको स्मूथ करते टाइम एक बात का आपको ध्यान रखनी है। सो अगर आप सब यहाँ से स्मूथ कर रहे हैं तो आपको इसे कुछ इस टाइप से बियर्ड के साइड में नहीं ले जानी है। अभी देख सकते हैं मैंने यहाँ से बियर्ड के साइड में ले गया एंड पूरा यहाँ से पिक्चर ख़राब हो चुका है। सो अगर आपसे कुछ इस टाइप का गलती हो जाता है तो जस्ट गाइज आपको नीचे में कुछ इस टाइप का आपको बिंदु दिखेगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक करनी है। एंड गाइज साइड में आपको बैक का बटन मिलेगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक करनी है। एंड उसके बाद गाइज देख सकते हैं जो भी यहाँ से हमारा जो यहाँ से बियर्ड वगैरह ख़राब हुआ था वो यहाँ से रिकवर हो चुका है। सो आप सब इसे बियर्ड पे अप्लाई नहीं कीजिएगा और ना ही आपको इसे आइज़ पे आपको इसे अप्लाई करनी है। जैसे कि गाइज देख सकते हो यहाँ से पूरा आइज़ हमारा ख़राब हो चुका है। जस्ट मैं फिर से यहाँ से बैक कर लेता हूँ। एंड गाइज इसे आपको नोज़ पे भी कुछ इस टाइप से आपको अप्लाई नहीं करनी है। सो देख सकते हैं पूरा यहाँ से ख़राब हो चुका है। एंड जस्ट गाइज मैं यहाँ से बैक कर लेता हूँ। अगर आपको यहाँ से नोज़ पे आपको स्मूथ करनी है तो आप सब यहाँ से अपने हिसाब से सेटिंग को कम कर लीजिएगा।
सॉरी गाइज साइज़ को। एंड जस्ट गाइज आपको कुछ इस टाइप से केवल आपको नोज़ पे आपको कुछ इस टाइप से अप्लाई करनी है। सो आप सब यहाँ से अच्छे से कीजिएगा, फिलहाल मैं आपको यहाँ से बताने के लिए कर रहा हूँ। एंड गाइज जस्ट आपको यहाँ से अपने साइज़ को अपने हिसाब से रख के एंड गाइज जस्ट आपको कुछ इस टाइप से आपको स्किन पे अप्लाई करनी है ये वाले ब्रश को। एंड उसके बाद गाइज आपका जो भी यहाँ से स्किन होगा सभी यहाँ से जो है स्मूथ होना चालू हो जाएगा। अगर आपके यहाँ से स्किन में पिंपल्स वगैरह है वो भी यहाँ से रिमूव हो जाएगा। सो जस्ट आपको ये वाले ब्रश को वाले पिंपल पे आपको अप्लाई कर लेनी है। सो जैसे कि गाइज मैं यहाँ से स्मूथ कर रहा हूँ, आपको भी यहाँ से ज़रूरत के हिसाब से आपको यहाँ से साइज़ को इंक्रीज़ करके एंड गाइज यहाँ से अपने फेस को स्मूथ करनी है। जैसे कि गाइज मैं यहाँ से कर रहा हूँ, आपको भी कुछ इस टाइप से कर लेनी है। एंड गाइज आप सब स्मूथ करते टाइम आप दो बातों का ध्यान जरूर से रखिएगा, आपको इसे बियर्ड पे एंड आपको यहाँ से नोज़ वगैरह आइज़ वगैरह पे इसे अप्लाई नहीं करनी है, केवल आपको इसे स्किन पे अप्लाई करनी है। एंड उसके बाद गाइज लिप्स पे भी आपको थोड़ा सा यहाँ से अप्लाई करनी है। एंड कुछ इस टाइप से करने के बाद गाइज देख सकते हैं हमारा यहाँ से कितना अच्छी तरीके से यहाँ से फेस स्मूथ हो रहा है। सो आप सब यहाँ से बहुत ही ध्यान से कीजिएगा। एंड जो भी गाइज आपका यहाँ से ऊपर वाला पार्ट है जस्ट आपको इसे यहाँ पे आपको साइज़ को छोटा कर कर के आपको पूरा एक एक पार्ट को आपको जस्ट स्मूथ करनी है। सो गाइज आप सब यहाँ से ज़रूरत के हिसाब से इसका साइज वगैरह छोटा बड़ा करते रहिएगा। सो गाइज फिलहाल मैं कुछ इतना कर लेता हूँ। एंड गाइज चलिए जब तक मैं यहाँ से वीडियो को फास्ट कर लेता हूँ। एंड गाइज अभी देख सकते हो मैंने यहाँ से फेस को बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ से स्मूथ कर लिया है। एंड गाइज कुछ इतना करने के बाद आपका जो यहाँ से गर्दन है जस्ट इसे भी आपको स्मूथ कर लेनी है। सो गाइज उसके लिए आपको यहाँ से साइज़ को यहाँ से इंक्रीज करनी है। एंड गाइज कुछ इस टाइप से आपको गर्दन पे कुछ इस टाइप से आपको ब्रश को अप्लाई करनी है। एंड उसके बाद गाइज आपका गर्दन भी यहाँ से कुछ इस टाइप से स्मूथ हो जाएगा। अगर आपको यहाँ से हैंड वगैरह भी स्मूथ करनी है सो आप सब कुछ इतना कर सकते हैं। एंड एंड गाइज जैसे ही आप सब यहाँ से फेस वगैरह सभी को स्मूथ कर लेते हैं सो जस्ट गाइज आपको सेव करने के लिए आपको फर्स्ट वाले आपको बटन पे क्लिक करनी है। एंड जस्ट गाइज आपको शेयर वाले बटन पे क्लिक करने के बाद गाइज जस्ट आपको सेव टू डिवाइस वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड उसके बाद गाइज आपके सामने कुछ इस टाइप का लोडिंग लेगा। एंड उसके बाद आपका पिक्चर जो है गैलरी में सेव हो जाएगा। एंड गाइज ऐसे ही करके आप सब यहाँ से अपने स्क्रीन को बहुत ही अच्छी तरीके से स्मूथ कर सकते हैं। सो गाइज आज की इस वीडियो में बस इतना ही। सो यकीन करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। एंड गाइज मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।